नमस्ते प्यारे मित्रों, आपका स्वागत है ओशो के द्वारा बनाए गए इस नो डायमेंशन ध्यान में। तो कैसे करें आप इस ध्यान को अपने आप अपने घर में, तो इसके लिए मैं आपको निर्देश दूंगा कैसे इसमें गाइडेड प्रैक्टिस है, उसको आप कैसे फॉलो कर सकते हैं, इसके बारे में मैं जानकारी दूंगा। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए और हर एक स्टेप्स को समझने का प्रयास कीजिए। तो जो ये ध्यान है, नो डायमेंशन ध्यान, ये एक सूफ़ी टेक्निक है। इस सूफ़ी टेक्निक को ओशो ने अपने हिसाब से मॉडिफाई किया और हम सब लोगों को दिया। बहुत ही सुंदर टेक्निक है ये। इसमें कुछ मूवमेंट हैं, फिजिकल मूवमेंट हैं, और ये पूरी टेक्निक है कि हम कैसे अपने आप जो हमारा सेंटर है, जो हमारा केंद्र है, उसके पास आ सकें। तो हमारा जो केंद्र है वो हमारी नाभि से करीब दो अंगुल नीचे है। उस सेंटर को बोलते हैं हरा सेंटर। तो हम उस सेंटर को, जो हमारा केंद्र है, उसको डेवलप करने के लिए ये प्रैक्टिस करेंगे। तो प्रैक्टिस बहुत ही सुंदर धने ढंग से बनाई गई है, म्यूज़िक के साथ है। ये एक घंटे की प्रैक्टिस है, एक घंटे का ध्यान है और इस एक घंटे के ध्यान में अलग-अलग म्यूज़िक हैं, तो इसके हिसाब से हमको प्रैक्टिस करनी है। तो कैसे, क्या स्टेप्स हैं इसके और कैसे हम करें, तो इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए ध्यान से देखिए और ध्यान से सुनिए, और कोई अगर आपको क्वेश्चन हो, कोई आपको समस्या आ रही है इस ध्यान को करने के लिए, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। तो जो पहला चरण है वो कुछ इस तरह से होगा। मैं आपको बस पहले एक डेमो देता हूँ और उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कैसे करना है। तो इसके ये छः स्टेप्स हैं। तो शुरू में जब म्यूजिक स्टार्ट करेंगे आप, तो अपने हाथों की पोजीशन को इस तरह रखना है। जो लेफ़्ट वाला हमारा पाम होगा उसको अपने हार्ट सेंटर पर रखना है, हृदय चक्र पर, और दूसरा जो राइट पाम है उसको नीचे रखना है अपने हरा सेंटर पर। ठीक है, उसके बाद म्यूजिक स्टार्ट होगा। हमारे दोनों हाथ जो लेफ़्ट वाला है वो नीचे आएगा और उसकी जो हथेलियों का पीछे वाला हिस्सा है वो आपस में टच करेगा और उसके साथ ही हमारा मूवमेंट होगा। हमारा जो राइट पैर है वो आगे जाएगा और लेफ़्ट राइट हाथ आगे जाएगा इस तरह से। एक बार और देखिए, ये वाला जो लेफ़्ट वाला पाम है, हथेली है ऊपर जा रही है मेरे हार्ट सेंटर की तरफ, ठीक है, इस तरह से ऊपर की तरफ। और ठीक है, दोनों हाथ ऊपर जा रहे हैं। एक बार देखिए गौर से, ये ऊपर गए दोनों हाथ एक साथ, ठीक है। फिर जो लेफ़्ट वाला है मेरा वो नीचे गया, राइट वाला आगे गया, राइट वाला हाथ, राइट वाला पैर भी आगे गया, ठीक है। एक बार और, ये दोनों ऊपर गए, लेफ़्ट वाला नीचे गया, राइट वाला सामने, राइट पैर सामने, ठीक है। एक बार और ध्यान से, पहला स्टेप इंपॉर्टेंट है तो उसको ध्यान से देखिए। ऊपर दोनों हाथ, लेफ़्ट वाला नीचे, राइट वाला सामने, राइट पैर सामने, ठीक है। और जब ये करेंगे हम हाथ का मूवमेंट तो एक साउंड करना है शू का, शू, तो साउंड हमारा यहाँ से आना चाहिए इस तरह से, शू, ठीक है, इस तरह से। एक बार और देखिए, शू, ठीक है। फिर सेम करना है हमको, अब हमने उल्टा करना है। अब हमको दोनों हाथ ऊपर ले जाने हैं फिर से, और राइट वाला नीचे ले जाना है, लेफ़्ट वाले को आगे, लेफ़्ट पैर आगे, ठीक है। दोनों हाथ ऊपर, राइट को नीचे, लेफ़्ट पैर को आगे और लेफ़्ट हाथ को आगे, ठीक है। तो इस तरह का मूवमेंट हो गया हमारे दोनों, ठीक है। अब दोनों हाथों को ऊपर, थर्ड मूवमेंट राइट साइड को, इस तरह से दोनों हाथ ऊपर, राइट वाला नीचे, लेफ़्ट वाला नीचे, सॉरी लेफ़्ट वाला नीचे, राइट हथेली सामने, ठीक है। फिर लेफ़्ट वाला लेग लेफ़्ट साइड को और दोनों हाथ ऊपर, ठीक है। तो एक बार और देखेंगे चारों मूवमेंट को। ठीक है, ये चार मूवमेंट हो गए। पांचवें मूवमेंट में राइट हैंड और राइट पैर की तरफ पीछे की तरफ घूम जाएंगे हम, वन नाइन्टी डिग्री पीछे की तरफ, नाइन्टी और नाइन्टी, वन एटी डिग्री पीछे की तरफ, इस तरह से ये दोनों हाथ ऊपर जाएंगे। एक बार और देखेंगे, ऐसे खड़ा हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पर दोनों हाथ मेरे, फिर पीछे की तरफ घूमा मैं, राइट की तरफ, फिर यहाँ पर था मैं, फिर उल्टी तरफ घूमना है, पहले इस तरफ घूमे हम, फिर उल्टी की तरफ, ठीक है। एक बार और देखेंगे, यहाँ पर था मैं, शुरू से करते हैं एक बार, क्योंकि बहुत अंडरस्टैंडिंग चाहिए इसके लिए, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है शुरू में मूवमेंट करना, बाद में इजी हो जाएगा आपको, बहुत ही इजी तरीके से, सुंदर तरीके से होगा ये।
अब पूरा पीछे, ठीक है। तो एक बार राइट साइड की तरफ घूमना है हमको, एक बार लेफ़्ट साइड की तरह तरफ। तो कैसे करना है, लेफ़्ट पैर आगे पहले, फिर राइट पैर आगे, फिर left side, right side right पैर, लेफ़्ट साइड लेफ़्ट पैर, फिर बैक साइड राइट पैर, फिर बैक साइड लेफ़्ट पैर, और उसी के हिसाब से हाथों का मूवमेंट इस तरह, right hand left hand, right side right hand, left side left hand, फिर बैक साइड राइट हैंड, फिर other back side left hand. तो इस तरह का मूवमेंट, ठीक है। तो ये पूरा मूवमेंट रहेगा, थर्टी मिनट तक करना है हमको, म्यूज़िक के साथ रिदमिक वे में करना है हमको। म्यूज़िक में कुछ स्टेप्स हैं, कुछ बीट्स हैं, तो उसके हिसाब से हमको हाथों का मूवमेंट हमारा रहेगा, ठीक है। तो ये ध्यान से आप जो इंस्ट्रक्शन दिए हैं इनको ध्यान से देखिए और ध्यान से समझने का प्रयास कीजिए इनको। शुरू में थोड़ा सा डिफ़िकल्ट लगेगा आपको मूवमेंट, पर जब आपको एक बार रिदम पता चल जाएगी, बहुत ईजी, बहुत ब्यूटीफुल तरीके से होगा। और इसको ध्यान को हमको आंखें खोल कर करना है, जो हमने थर्टी मिनट प्रैक्टिस की है, ठीक है। थर्टी मिनट के बाद म्यूज़िक चेंज होगा और म्यूज़िक चेंज होने के बाद हमको व्हिरलिंग के लिए तैयार होना है। तो उसके लिए क्या करना है हमको, पहले जो हमारा अंगूठा है, राइट के अंगूठे को लेफ़्ट के अंगूठे के ऊपर रखना है और दोनों हाथों को इस तरह से कंधों के ऊपर रख लेना है, अपना सिर झुका लेना है और अस्तित्व से हमको ब्लेसिंग्स लेनी है, उससे प्रे करनी है, उसका धन्यवाद देना है जब तक म्यूज़िक स्टार्ट नहीं होता है सेकंड स्टेप का। और जैसे ही म्यूज़िक स्टार्ट स्टार्ट होगा तो हमने हाथों को खोल देना है, राइट हैंड को ऊपर की तरफ, आकाश की तरफ, ठीक है, और लेफ़्ट हैंड पीछे की तरफ, ज़मीन की तरफ, इस तरह से, ठीक है। ये वाला मूवमेंट, ये हम ऊर्जा को ले रहे हैं स्काई से, आकाश से और धरती की तरफ कनेक्ट कर रहे हैं। तो स्काई, आकाश और धरती दोनों कनेक्ट हो रहे हैं इस तरह से। और फिर हमको उल्टी डायरेक्शन में घूमना है इस तरह से, तो इसको बोलते हैं व्हिरलिंग। तो पंद्रह मिनट तक इस तरह से घूमना है। तो अगर आपको घूमने में प्रॉब्लम हो रही है, डिजीनेस आ रहा है, चक्कर आ रहा है, तो हाथों को सामने रख करके आप अंगूठे को देखते हुए घूम सकते हैं, ठीक है। अगर आपको चक्कर महसूस होता है, अगर नहीं होता है तो हाथ को ऊपर करके इस तरह से सूफ़ी लोगों का व्हिरलिंग करना है, जितनी देर तक हो जाए, मैक्सिमम पंद्रह मिनट तक करना है। अगर बीच में आपको चक्कर आ गया या आपको वॉमिटिंग जैसा फील हो रहा है तो एकदम से लेट जाना है, पेट पेट के बल लेट जाना है अंतिम अवस्था में, अंतिम चरण के लिए, ठीक है। तो थर्टी मिनट आपको पूरा प्रैक्टिस करना है, ये वाला जो हमारा मूवमेंट है, इन मूवमेंट को प्रैक्टिस करना है। उसके बाद म्यूज़िक चेंज होगा, हमको पोजीशन में आना है और एंटी क्लॉकवाइज जो घड़ी के उल्टी दिशा में हमको व्हीलिंग करनी है, हाथों की इस तरह पोजीशन करके ठीक है, व्हिरलिंग करनी है, उल्टी दिशा में व्हिरलिंग करनी है। और अगर बीच में आपको चक्कर आएंगे तो हाथों को सामने रख करके हाथ के अंगूठे को देखते हुए व्हिरलिंग करनी है। और जब आपको लगे कि नहीं कर पा रहे हैं तो बॉडी को एकदम ड्रॉप कर देना है नीचे की तरफ और पेट के बल लेट जाना है और रिलैक्स करना है, पूरी तरह अपने आप को छोड़ देना है। और हर एक प्रोसेस में अपने आप को सेंटर करना है कि हमारा जो मेन है, केंद्र है, वो है ये वाला हरा सेंटर जिसको बोलते हैं। वहाँ पर से हमारा जो ब्रीथिंग आ रहा है, शु, शु, जो हम फोकस कर रहे हैं, तो वो वहाँ से एनर्जी हमारी आ रही है और हमारे जो हृदय के अंदर है वहाँ से एनर्जी बाहर निकल रही है। तो यहाँ से एनर्जी ऊपर उठ रही है और हमारी एनर्जी को हम दे रहे हैं सामने की तरफ, हमारे हार्ट सेंटर से, हृदय चक्र से। तो इस तरह का मूवमेंट करते हुए फीलिंग करना है कि हमारा जो केंद्र है वो यहाँ पर है और पूरा ध्यान हमारा ब्रीथिंग पर और उसके मूवमेंट पर और अंदर से जो इंटरनल ध्यान होगा हमारा वो हमारे केंद्र की ओर। ठीक है, तो ये पूरा प्रोसेस है इस बहुत ही प्यारे ध्यान का, बहुत ही अमेजिंग ध्यान है। इसकी प्रैक्टिस कीजिए आप तो आपको एक रियलाइज़ होगा कि आप एक सेंटर हैं, आप केंद्रित हो जाएंगे। नॉर्मली क्या होता है, हमारी जो अवेयरनेस है वो चारों तरफ बिखरी हुई है, इधर उधर इधर उधर, तो हम सेंटर पर, हमारे केंद्र पर नहीं हो पाते। तो ये जो ध्यान है ये हमारे हमको केंद्र पर लेकर आता है, बहुत ही इफ़ेक्टिव ध्यान। तो इसकी प्रैक्टिस कीजिए आप और मुझको बताइए कैसा इफ़ेक्ट हुआ है इस ध्यान से आपकी ज़िंदगी में। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में नेक्स्ट ध्यान के साथ। धन्यवाद।